Hello Friends, मेरा नाम है रत्नेश भट्ट और मैं आज स्टार्ट कर रहा हूँ CorelDRAW की क्लास सेकंड। इस क्लास में आज मैं आपको बताऊंगा how to scale vector shape, text, logo, image and what is proportion. यानी कि किसी वेक्टर शेप, टेक्स्ट, लोगो या इमेज को एक सही Scaling में किस तरह से छोटा या बड़ा किया जा सकता है और Proportion यानी किस Proportion में यानी किस रेशो में उसको हम ठीक से छोटा या बड़ा करेंगे, उसका राइट वे क्या होना चाहिए। तो आइए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास सेकंड CorelDRAW की। फ्रेंड्स ये देखिए, ये है टूल बार या टूल बॉक्स कह सकते हैं हम इसे। इसमें ये ये देखिए, ये है रेक्टेंगल टूल, इसकी शॉर्टकट की है F6। आप F6 press करके भी इस कमांड को यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ से इसे क्लिक कर रहा हूँ। ये देखिए, ये मैंने माउस को क्लिक करके नीचे की तरफ ड्रैग किया, ये देखिए कि मेरी एक रेक्टेंगल शेप बन गई है। अब ये देखिए यहाँ पर ये है, इसकी विड्थ आ रही है और ये इसकी हाइट आ रही है और ये आ रही है इंचेस में। इंचेस में इसलिए आ रही है क्योंकि यूनिट्स मेरी यहाँ पे इंचेस में है। अगर मुझे चेंज करना है मिलीमीटर में, फीट में या सेंटीमीटर में तो मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। फिलहाल मैं इसे इंच में रहने देता हूँ और यदि क्लिक करते ही यहाँ पे इसकी डायमेंशंस आ जाएंगी। ये विड्थ बता रहा है 7.8 और हाइट बता रहा है 5.6। अब अगर मुझे इसकी विड्थ को चेंज करना है तो मैं इसको यहाँ पे वैल्यू डाल के, मान लो मुझे इसे 9 इंच इसकी विड्थ करनी है तो मैं 9 प्लस करके एंटर करूँगा। ये देखिए इसकी विड्थ 9 इंच हो गई है। इसी की तरह इसी तरह अगर मैं इसकी हाइट को 4 इंच करना चाहता हूँ या 6 इंच करना चाहता हूँ तो बस मेरे को अपना वैल्यू डालनी है और एंटर प्रेस करना है। ये देखिए इसकी हाइट भी चेंज हो गई है। तो एक तो तरीका ये हो गया इनपुट वैल्यू फिट करके। दूसरा तरीका दोस्तों क्या है, दूसरा तरीका ये है कि अगर मुझको इसको इस साइड से बड़ा करना है, राइट साइड से, तो मुझको सिर्फ इसको ऐसे ही मैनुअली पकड़ के ड्रैग करूँगा तो भी इसकी साइज़ बढ़ जाएगा, विड्थ बढ़ जाएगी। ये देखिए यहाँ पे विड्थ बढ़ गई है। सेम इसी तरीके से यहाँ से करता हूँ तो ये विड्थ बढ़ रही है। ये इनके मिड पॉइंट्स होते हैं, इनको पकड़ के हम इसकी हाइट या विड्थ घटा बढ़ा सकते हैं। ये देखिए ऐसे या इस तरीके से, या दूसरा तरीका यहाँ से हम कर ही सकते हैं इसको मैनुअली। अब दोस्तों यहाँ पे ये देखिए, ये होता है लॉक रेशो। अभी फ़िलहाल मैं इसको छोटा कर रहा हूँ थोड़ा सा ताकि आपको समझा सकूँ अच्छे से। अब ये देखिए, ये है लॉक रेशो। इसका यूज़ क्या है, ये देखिए छोटा ताला सा लग रहा है ये, और अगर इसकी ये ताला खुला हुआ है इस टाइम पे, तो इसका खुला होने का मतलब ये कि अगर मैं यहाँ पे इसकी विड्थ को 8 इंच करता हूँ और हाइट को 4 इंच करता हूँ मान लीजिए, और एंटर प्रेस करता हूँ, तो ये मुझे इसकी विड्थ को 8 इंच और हाइट को 4 इंच ही करके देगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ताला लगा देता हूँ तो फिर देखिए अगर मैं इसकी विड्थ को करता हूँ 9 इंच की, तो जैसे ही मैं टैब प्रेस करूँगा या फिर सेकंड वैल्यू पे आता हूँ या फिर मैं सिर्फ एंटर प्रेस करता हूँ, तो ये देखिए उसके अकॉर्डिंग इसने अपने आप इसकी हाइट को भी चेंज कर दिया है। मुझे उसकी हाइट को चेंज नहीं करना पड़ा क्योंकि उसने बताया कि जिस रेशो में मैंने इसकी विड्थ को बढ़ाया उसी रेशो के अकॉर्डिंग उसने इसकी हाइट को अपने आप ही एडजस्ट कर दिया।
तो एक तरीका इसका ये होता है जिसे हम Proportion के टाइम पे यूज़ करते हैं। अगर किसी इमेज को, टेक्स्ट को अगर हमें Proportion में इसको छोटा बड़ा करना है तो हम यहाँ से उसकी वैल्यू को डाल के भी ये लॉक लगा करके यूज़ कर सकते हैं। दूसरा तरीका दोस्तों ये है कि अगर मुझे इसको इस तरफ से बढ़ाना है और इक्वली इस साइड से भी इसकी विड्थ को बढ़ाना है तो मैं कुछ नहीं करूँगा, मुझे सिर्फ इसको पकड़ के और शिफ्ट प्रेस करके जैसे इस तरफ इसको करता हूँ, ये देखिए उधर से भी इसकी विड्थ अपने आप बढ़ रही है। सेम चीज़ अगर हाइट पे भी करता हूँ मैं शिफ्ट प्रेस करके तो देखिए हाइट भी बढ़ रही है। तो ये इक्वली दोनों साइड से अगर हमें किसी चीज़ को बढ़ाना हो तो हमें शिफ्ट प्रेस करना होता है उस चीज़ के लिए। तो ये तो दोस्तों था वेक्टर शेप के ऊपर किस तरह से हमारी डायमेंशंस वर्क करती हैं। अब मैं आपको बताता हूँ किसी इमेज के ऊपर, लोगों के ऊपर ये चीज़ कैसे वर्क करती है। ये देखिए, ये एक पेज पे मैंने एक लोगो रखा हुआ है एडिडास का, एक मॉडल की इमेज रखी हुई है और एक मैंने एप्पल की इमेज भी रखी हुई है। अब इसमें हम दोस्तों अगर इसको कोई हमें कहता है कि इसकी हाइट को थोड़ा सा कम करना है तो हम क्या हल्का सा ऐसे दबा के इसे कम करेंगे? नहीं, इसकी शेप देखिए ख़राब हो गई है। एक्चुअल शेप इसकी ये थी, जैसे मैं इसको दबाया इसकी शेप ख़राब हो गई, दबा दबा सा लोगो हो गया ये। तो इसका राइट वे क्या है? राइट वे ये कि ये देखिए चार कॉर्नर हैं, इन चार कॉर्नर को पकड़ के हमें इसे छोटा या बड़ा करना होगा। किसी भी कॉर्नर पर पकड़ लीजिए, मान लीजिए मुझे इस तरफ से इसकी हाइट घटानी है तो मैं इस कॉर्नर पर पकड़ के बस इसको ऐसे हल्का सा ऊपर की तरफ दबाना है। ये देखिए छोटा भी हो गया और इसकी शेप ख़राब नहीं हुई, इसकी विड्थ भी कम हो गई, हाइट भी कम हो गई है, लेकिन इसकी शेप एज it is वैसी की वैसी है। अगर मुझे इसे बढ़ाना है तो मुझे कॉर्नर पकड़ के इसको बढ़ा दिया तो ये देखिए शेप और विड्थ वैसी की वैसी है। सेम इस तरफ से भी कर सकते हैं इस चीज़ को, इस तरफ से भी कर सकते हैं, किसी भी कॉर्नर से कर पकड़ के करेंगे अगर इसे हम छोटा बड़ा तो ये छोटा बड़ा तो होगा लेकिन इसकी जो शेप है वो कभी ख़राब नहीं होगी। और हाँ, आप सेम चीज़ शिफ्ट दबा के भी यूज़ कर सकते हैं, शिफ्ट की का यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं, कॉर्नर पकड़ के आपकी शेप ख़राब नहीं होगी, ये इक्वली दोनों तरफ से छोटा या बड़ा होता चला जाएगा। सेम चीज़ कोई अगर मॉडल की इमेज है, किसी की भी इमेज है, उसको अगर यार हम थोड़ा सा विड्थ बढ़ाएंगे, ऐसे बढ़ाएंगे तो ऑब्वियस उसका शेप चेहरा ख़राब हो जाएगा। इसी तरह की इसकी हाइट बढ़ाएंगे तो देखिए हाइट भी ख़राब हो रही है। मॉडल की इमेज, मेन बात है कि हमारी जो इमेज है वो ख़राब हो रही है, तो इसका भी राइट वे वही है, Proportion. Proportion यानी किसी रेशो में, किसी अनुपात में, अगर जिस अनुपात में उसकी किसी रेशो में विड्थ बढ़ाते हैं तो हाइट भी उसी रेशो में उसकी अपने आप बढ़ जाएगी। अगर हम कम करते हैं तो उसी रेशो में उसकी हाइट भी कम हो जाएगी। तो इसे कहते हैं Proportion. Proportion में किसी चीज़ को छोटा बड़ा करने के लिए हमें ये ध्यान रखना है कि उसकी शेप कभी भी ख़राब ना हो। तो और तीसरी चीज़ देखिए, यहाँ पे मैंने एक एप्पल की इमेज रखी हुई है, ये भी सिर्फ समझाने के लिए। ये देखिए जैसे इसकी विड्थ कम करता हूँ सबको पता तो चल रहा है कि यार ये एप्पल है, इसकी विड्थ लेकिन कम हो गई है, दबा दबा सा, और ये अनप्रोफेशनली दिख रहा है पूरा का पूरा, हमें एप्पल वाली फील नहीं दे रहा है। एप्पल वाली फील हमारे को हमारी यही इमेज दे रही है। इसलिए जब भी हम इसे छोटा बड़ा करेंगे तो Proportion में ही इसको छोटा या बड़ा हमें करेंगे। और यही सेम चीज़ मैंने आपको वेक्टर शेप में बताई दी है कि वेक्टर शेप को भी Proportion में यूज़ कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि दोस्तों ये चीज़ें वो हैं जो मैंडेटरी हैं, इन पे आपका Proportion ही यूज़ करना है, वरना ये सारे के साथ अनप्रोफेशनली वर्क करेगा और आप भी अनप्रोफेशनल ही लगोगे फिर इस टाइम पे। इसलिए इन चीज़ों को आपको बिल्कुल स्ट्रिक्ट होकर यूज़ करना है। कल को अगर क्लाइंट आपको बोलता है कि नहीं यार हल्का से इधर से दबा दो उधर से दबा दो, आपने उसको साफ मना करना कि नहीं ये ऐसे नहीं हो सकता है। हाँ ज़्यादा जिद करो तो भैया फिर तो कुछ कर ही नहीं सकते, पर ध्यान रखना आपके वर्क के ऊपर भी इससे फिर असर पड़ेगा। इसलिए आप ट्राई करें कि आप हमेशा Proportion में इन चीज़ों को Proportion में यूज़ करें, लोगों को और इमेज को। ये देखिए यहाँ पर एक मैंने नाम लिखा हुआ Weaverbird, मेरे चैनल का नाम है। अब इसके ऊपर भी सेम फार्मूला अप्लाई होता है, सेम रूल अप्लाई होता है। आप इसको प्रोपोर्शनली छोटा बड़ा कर सकते हो या ऐसे विड्थ घटा करके या बढ़ा करके, शिफ्ट दबा करके, जैसे मर्जी आपको करना हो कर सकते हो। अब ये डिपेंड करता है कि आपका जो ये वर्ड लिखा हुआ है आपने, ये डिपेंड करता है आपके डिज़ाइन के ऊपर, आपको इसको कितना दबाना है या छोटा बड़ा करना है। इसके अंदर थोड़ी सी टेक्स्ट के साथ फ्लेक्सिबिलिटी हो सकती है आपकी, कि कोई कंपलसरी नहीं कि आपको दबा नहीं सकते या घटा नहीं सकते, बढ़ा नहीं सकते या Proportion में करना, ऐसा कुछ नहीं है। ये डिपेंड करता है आपके डिज़ाइन के ऊपर। पर आपको ये उसी रेशो में करना दोस्तों कि आपको यार ये बिल्कुल ही वियर्ड सा ना लगे, बिल्कुल अजीब सा ना लगे कि बिल्कुल ही ख़राब हो गया, टेक्स्ट की रीडेबिलिटी ख़त्म ना हो उस चीज़ के ऊपर। जैसे ये देखिए इस टेक्स्ट की रीडेबिलिटी अब ख़त्म हो रही है, आप हल्का से इसको दबाएंगे तो चलेगा, हल्का से इसको ऐसे बढ़ाएंगे चलेगा, Proportion तो Proportion है ही, ये शेप ख़राब नहीं हुई इसके अंदर। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसको कैसे घटाना बढ़ाना छोटा करना है, क्योंकि कई बार पैम्फलेट में, ब्रोशर के अंदर कुछ जगह पे बिल्कुल ही आपके स्पेस नहीं रहता, उस टाइम पर टेक्स्ट के साथ थोड़ी सी मैनुअली एडजस्टमेंट करनी पड़ जाती है। तो आप इस टाइम पे इसका ध्यान रखिए कि आपको Scaling किस टाइप से करनी है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आज मैंने आपको Scaling के रिगार्डिंग आपको काफ़ी नॉलेज दी है। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कुछ भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप मुझे प्लीज़ टेक्स्ट ज़रूर करें। और दोस्तों इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.